मेरा ननियाल है पाकिस्तान में।
नहीं अभी हिंदू है।
हैं?
जी हाँ अभी हिंदू है। अभी तक तो है तो ठीक है पर दुख बहुत है उनको।
कानून वहाँ कुछ है ही नहीं कोई
तो सीए जो मोदी जी ने सीए किया था वो आप लोग उसके पक्ष में थे वो एकदम बिल्कुल लागू होना चाहिए।
ये ये होना चाहिए।
हाँ।
हिंदुओं को बहुत तकलीफ़ है।
इसे बिल्कुल खत्म करना चाहिए।
हिंदू लोग जो वहाँ पाकिस्तान में हैं बहुत दुखी है।
मगर ये बहुत दुखद है ये जो आप लोग कह रहे हैं कि देश का विभाजन हुआ ये बॉर्डर देश का आखिरी गांव है और यहाँ पर भी तुष्टीकरण है तो बहुत दुखद है ये।
यहाँ तो ऐसा है कि मोमडन्स
बहुत दुख की बात है।
राज
पॉपुलेशन यहाँ ज़्यादा है।
हाँ।
मोमडन्स पॉपुलेशन ज़्यादा है congress
बॉर्डर पर होते हुए भी पॉपुलेशन
हाँ।
बहुत सारी पॉपुलेशन है यहाँ। मोमडन्स शिव के अंदर आप बता रहे हैं ना अस्सी हज़ार वोटर्स एक कॉन्स्टिट्यूंसी के है मोमडन्स के।
अब उनके
हाँ बाकी
क्या जैसे बांग्लादेश बॉर्डर पर इधर उधर होता है वैसे इधर भी होता है क्या?
आना तो नहीं है लेकिन
अभी कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
पहले था आपके समय में था जब आप बच छोटे थे तो।
पहले तो था, ये भैरू सिंह जी ने नब्बे में बनी तारबंदी।
तो पहले पाकिस्तान से लोग खुलेआम आ जाते थे इधर।
पहले आ जाते थे उग्रवादी भी आ जाते थे, सीआईडी भी आते थे। ये तारबंदी हुई भैरू सिंह जी ने की नब्बे में।
हाँ। नब्बे में।
नब्बे में तारबंदी की, फिर बाद में लाइट लग गई। अब अब कोई आना जाना पक्षी भी नहीं जा सकता। ये तो हाँ।
पहले होता था। अच्छा इसीलिए बहुत सारे लोग उधर से इधर आ गए भाग करके। या फिर अच्छा अच्छा अच्छा।
नहीं नहीं, ये यहीं के हैं, ये यहीं के हैं, गए नहीं।
हाँ।
हमारे शरणार्थी तो आए थे, लेकिन ये यहीं यहाँ से नहीं गए, गए तो थे।
हाँ। यहाँ यहाँ से लोग नहीं गए। आपके आपके रिश्तेदार लोग जो उधर रह गए उधर तो बहुत सारे रह गए होंगे ना आपकी रिश्तेदारी उस साइड रही रहती होगी।
हाँ है तो उनकी हालत ऐसी खराब है, बच्चियों को उठा के ले जाते हैं, कोई पता नहीं पड़ता है।
हाँ।
कानून व्यवस्था वहाँ है नहीं कुछ।
जबरदस्ती धर्म परिवर्तन हो रहा है पाकिस्तान में।
नहीं आप लोग के रिश्तेदार उधर हैं अभी भी?
जी हाँ है।
हैं।
बहुत बहुत सारा है बहुत सारा पाकिस्तान
बहुत सारे हैं।
बहुत सारे हमारे पाकिस्तान
पूरी भी है।
तो उनसे बातचीत तो नहीं होती होगी?
नहीं।
बात इतनी होती।
तो क्या उन्होंने वो हिंदू अब अभी भी हिंदू हैं या बदल गए हैं वो लोग?
मेरा ननियाल पाकिस्तान में है, मेरा ननियाल है
नहीं अभी हिंदू है।
हैं?
पाकिस्तान में है,
जी हाँ अभी हिंदू है। मेरा ननियाल भी पाकिस्तान में है।
हमारा दोनों का ननियाल पाकिस्तान में है,
हाँ आते जाते हैं।
आप दोनों के ननिहाल पाकिस्तान में है?
जी हाँ हाँ हम दोनों के ननियाल पाकिस्तान में है।
इनका और मेरा।
अच्छा।
अभी तक तो है तो ठीक है पर दुख बहुत है उनको।
कानून वहाँ कुछ है ही नहीं कोई कानून की
तो उनका वो
हाँ बहुत दुख है।
चीज़ वहाँ कुछ
अभी भी हिंदू बने हुए हैं वो?
हाँ वहाँ मुसलमान बहुत दुख देते हैं उनको।
हाँ हाँ हिंदू बने हुए।
बहुत दुख देते हैं।
बहुत दुख।
वहाँ क्या है, मंदिर तो अपना मंदिर तोड़ दी, बच्ची किसी देते हैं वो यहाँ पासपोर्ट में
तो वो बताते हैं आप लोगों को कि बहुत दुख देते हैं हमें।
हाँ
आते हैं ना, आते हैं जब कहते हैं कि ऐसा हाल है बुरा, बात छोड़ो, अब आ नहीं, आ नहीं सकते, वीजा नहीं देते उनको।
आते हैं वो। हम्म।
हिंदुओं की हालत खराब है वहाँ।
हिंदुओं की हालत खराब है, बच्चे उठा के ले जाते हैं। अब कोई गाड़ी बस के अंदर आप लेडीज को ले जा नहीं सकते, अपने जैसे जाते हैं ऐसे।
अपनी घर की गाड़ी के अंदर हो तो दो बाहर निकल सकते हैं, ऐसे नहीं निकल सकते।
ये सब कहानी आप लोगों को सुनाते हैं वो लोग।
सुनाते हैं वो।
वो आते हैं तो हमें सुनाते हैं।
तो आपके भी सब, आप सबके रिश्तेदार उधर हैं।
जी हाँ सबके जो ये बेटे
सबके रिश्तेदार
हमारी पूरे पूरे
परिवार का सब
सबके
पूरे रिश्तेदार
सबके हैं ना।
रिश्तेदार हैं।
वहाँ है।
इनका नानी आले तो इनका दादा है पिता का
उनका जो
मेरे पिताजी का ननिहाल पाकिस्तान में।
वहाँ सब नानी आले
आपके पिताजी का ननिहाल है पाकिस्तान।
हाँ पाकिस्तान में।
पाकिस्तान।
पाकिस्तान।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो मतलब बातचीत अभी भी होती है आप लोगों की?
हाँ मैसेज आते रहते हैं।
बहुत कम।
अभी हमारे रिश्ता थे आगे यहाँ।
अब तो खैर वीज़ा ही मतलब बंद है बहुत दिनों से तो कुछ है ही नहीं।
हाँ बहुत वीज़ा ही बंद है।
अभी वीज़ा ही नहीं दे रहे हैं।
वीज़ा समाचार आते हैं।
समाचार आते हैं सब।
तो ये हाँ।
कोई आता है ना पासपोर्ट में, वो सब सुना देता है।
तो आप लोग क्या चाहते हैं पाकिस्तान के साथ जो बिल्कुल ये इग्नोर वाला कटअप है वो रहना चाहिए या फिर आना जाना होना चाहिए?
भाई आना जाना तो जैसे पाकिस्तान में हिंदू बैठे हैं ना, उनको आने दिया जाए
हाँ। उनको आने दिया जाए।
आना दिया जाए जे
उनको आने दिया जाए। बाकी तो
उनको आने दिया जाए।
अपना धार्मिक स्थल है
बाकी तो बंद है तो ठीक है।
तो सीए जो मोदी जी ने सीए किया था वो आप लोग उसके पक्ष में थे वो एकदम बिल्कुल लागू होना चाहिए।
उनका
सीए सीए होना चाहिए।
हाँ।
सीए मोदी जी ने लागू कर रहे थे ना, अभी हुआ नहीं, कर रहे हैं।
हाँ नहीं हुआ। रुकवा दिया ना सबने?
अब मोदी जी आएँगे चौबीस में और पच्चीस से पहले पहले कर देंगे, ये हमें विश्वास है पक्का।
हाँ कर देंगे। तो आप लोग आप लोग चाहते हैं कि आपके रिश्तेदार जो उधर हैं वो इधर आ जाएँ।
हाँ इधर आ जाए
इधर आना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल
हाँ।
बिल्कुल आ जाए।
यही यही इनकी हार्दिक इच्छा यही है।
हिंदू हिंदू लोग तो दुखी है वो यहाँ हम आज आना आना चाहिए आना चाहिए जी।
बहुत दुखी। अच्छा अच्छा। तो मतलब राजपूत में भी हैं हिंदू उधर?
जी हाँ
है ना, राजपूत है, अभी भी जो पासपोर्ट से आते हैं, बच्चियों को यहाँ लाते हैं,
है ना राजपूत है बहुत सारे अभी बहुत सारे
हाँ हाँ।
यहाँ शादी करके वापस चले जाते हैं।
अच्छा अच्छा। तो सरकार से एक बार बता दीजिए आप लोग क्या चाहते हैं?
वहाँ से
बॉर्डर पे हैं आपकी बात जाना चाहिए देश के आखिरी छोर पे आप लोग हैं आप लोगों की बात सुनने कोई दिल्ली की MEDIA नहीं आती है तो आपकी बात वहाँ तक पहुँचे आप लोग क्या चाहते क्या हैं आप लोग?
जी हाँ। जी नहीं
हम तो चाहते हैं कि अभी तो बंद है ना, बिल्कुल बढ़िया है, ठीक है ना, लेकिन वहाँ से हिंदू जो है वो आने चाहिए, उनको वीज़ा मिलनी चाहिए।
बढ़िया है। हाँ। आने अच्छा।
उसके बाद में खट्टे में जो रिश्ते हैं वो भी पाकिस्तान से ख़त्म होने चाहिए बिल्कुल ही।
कोई रिश्ता नहीं रहना चाहिए पाकिस्तान से।
पाकिस्तान से कोई कोई रिश्ता नहीं क्यों?
क्यों रखें?
कि वो आएँगे तो पचास के साथ में दस बारह बारह तो उग्रवादी आएँगे
उग्रवाद आता है, नुकसान होगा। हाँ
हाँ।
वो मार करके चले तहलका मचाते रहते हैं वो उनका मकसद यही है।
चलें। अभी तो अपनी बीएसएफ है ना, सतर्क है, तारबंदी हो गई, अभी कोई आना जाना कुछ नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
अभी है जैसे रहे, अभी बिल्कुल उग्रवाद बंद, यहाँ से वहाँ आने वाला है नहीं कोई, नहीं तो यहाँ के रिश्तेदार मुसलमान सबके वहाँ है ना, वो यहाँ आ जाते हैं।
हम्म। आप लोगों के बाप दादा जो है कहानी सुनाते होंगे उधर से आने का दर्द पीड़ा जो रिश्तेदार आप सुनाते होंगे।
हाँ हाँ वो तो जब भी तो हम कह रहे हैं ना,
साहब हमारे रिश्तेदार जो भी है ना वो बात तो हम होती रहती है थोड़ी बहुत होती रहती है। उनका पहनावा है ना जो पहनावा मुसलमानों को और हिंदुओं का पहनावा में कोई फ़र्क नहीं।
समाचार।
पहनावा वहाँ का रखना पड़ता है सिर पर टोपी रखनी पड़ती है ये सलवार पहननी पड़ती है। लगभग उनकी धर्म तो नहीं छोड़ा लेकिन लगभग उनकी रीति रिवाज के अनुसार चलता।
बेस बेस थोड़ा है।
हम्म।
बेस तो पहनने का है।
मतलब आपकी तरह वो मूछ नहीं रख सकते आपकी तरह
हाँ, नहीं रख सकते।
नहीं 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 पहन सकते नहीं पहन नहीं पहन सकते।
पगड़ी नहीं बाँध सकते आपकी तरह कपड़े धोती नहीं पहन सकते वो है ना? ये
पाबंदियाँ हैं उनके उनके ऊपर पाबंदियाँ हैं। वो मतलब अपने धर्म के हिसाब से आज़ादी में है नहीं।
है नहीं।
उनके ऊपर पाबंदियाँ हैं।
वैसे इस हिसाब से कहते हैं कि उनको यहाँ बुलाया जाए हिंदुओं को और उसके बाद में ये बॉर्डर बिल्कुल सीध होगा अपना आना जाना ये रिश्ते बिल्कुल खत्म होना चाहिए।
हिंदुओं को बहुत तकलीफ़ है। हिंदू लोग जो वहाँ पाकिस्तान में हैं बहुत दुखी है।
और यहाँ पर भी दुखी है ना, आप तो यहाँ भी कह रहे हैं यहाँ भी तुष्टिकरण है,
ये तो तुष्टिकरण तो चलेगा साहब, ये ऐसा है सरकार के कारण है, ये तो सरकार के कारण है,
साथ में बैठे हैं होगा ये ये चलेगा।
सरकार के कारण
सरकार के कारण है।
congress की सरकार है इसीलिए।
ये तो ये तो सरकार के कारण है साहब।
इसीलिए।
सरकार आएगी जाएगी उसमें ठीक है, कभी कैसा हाँ।
किसको वोट देंगे?
वोट तो हम तो अभी तो बीबी जी भी को दे रहे हैं, यहाँ तो रविंद्र सिंह निर्दय है दूसरी पार्टी के, उसको
बीजेपी को bjp को।
लेकिन
उसको ज़्यादा वोट जा रहे हैं।
दे रहे हैं बाकी हम पार्टी bjp के हैं।
मोदी जी के लिए।
बाकी bjp
bjp
मोदी जी के लिए।
मोदी जी मोदी जी
को देंगे मोदी के नाम से वोट है।
इसलिए कि आप लोगों को एकदम बिल्कुल चाहते हैं कि पाकिस्तान से बॉर्डर एकदम से जैसे सील्ड है वैसे ही रहना चाहिए, कुछ भी खुलाव नहीं होना चाहिए।
ऐसा ही रहना चाहिए। हाँ और हम
दीवार होनी चाहिए बिल्कुल दीवार होनी चाहिए।
दीवार हो जाए ना तो
चाहते हैं कि मोदी जी की चॉइस में मोदी जी की सरकार आए, ये हम चाहते हैं।
ये खुला था, था गऊ जाती थी,
ये हम
चलिए, तो ये हम देश के आखिरी
यहाँ यहाँ से साहब गाया जाती थी, यहाँ गायों गाय
गाया जाती थी, ऊँट जाता था, गाय जाती थी, वो सब बंद है, बढ़िया है, खुश है।
सब बंद हो गई। यहाँ से गाय खुली जाती थी,
खुली ले जाके चले जाते थे,
हम हिंदू पकड़ के ले आते थे, यहाँ लीलाम कराते थे, वो बंद होगी, सारा ही बहुत बढ़िया हुआ, बॉर्डर सील बढ़िया हुआ।
हाँ खुली जाती थी यहाँ। ये बॉर्डर पर सील हुआ, उससे काफी फायदा हो गया ना, बहुत फायदा हो गया ना।
बहुत फायदा हो,
गाय गाय कटती थी साहब, गाय कटती थी।
बहुत फ़ायदा हो बहुत फ़ायदा हो
बहुत फायदा हो। चलिए, देश के आखिरी गांव से हम हैं, बाड़मेर में, रामसर से।
राम सर
और हमने चूंकि मुझे जब हम यहाँ से बॉर्डर की तरफ जा रहे थे तो कुछ रास्ते पे साथी मिले, तो उन्होंने कहा चलिए आप शोक सभाई हो रही है लेकिन वहाँ लोग हैं, उनकी पीड़ा आपको समझना चाहिए। तो हमने प्रयास किया कि भारत के आखिरी गांव का दर्द क्या है जो दिल्ली तक नहीं पहुंच पाता है, दिल्ली तक इनकी पीड़ा पहुंचे, ये क्या चाहते हैं वो चीज़ें पहुंचे। इसलिए हम इन सब की जो पीड़ा आपने समझी होगी, मुझे उम्मीद है कि मोदी सरकार तक इनकी बात पहुंचेगी। ये इस बात से तो खुश हैं कि इनके गांव में डेवलपमेंट हुआ है, इनके, इनकी सड़कें बन चुकी है, तो निश्चित रूप से रोजगार का जरिया बढ़ा होगा, लेकिन ये सिलसिला बढ़ती चाहिए।
पानी की तकलीफ़
लेकिन अभी भी इनकी डिमांड है कि पानी की तकलीफ है,
पानी और बिजली थोड़ा
पानी की बहुत तकलीफ़ है, बहुत समस्या पानी की ज़्यादा है।
पानी की बहुत ही ज़्यादा समस्या थी।
तो इनकी पीड़ा जो है, उम्मीद है कि इनकी पीड़ा दिल्ली सरकार तक पहुंचेगी, दिल्ली तक पहुंचेगी।
bjp की सरकार आएगी हमारा निवारण हो जाएगा। <laughs> ये पक्का है।
bjp की सरकार, मोदी जी आएंगे फिर से निवारण हो जाए।
bjp की सरकार आएगी हाँ मोदी जी आएंगे। चौबीस में मोदी जी आएंगे और कोई काम बंद नहीं, बाकी नहीं रहेगा।
हिंदुस्तान की काया ही पलट जाएगी बिल्कुल। मोदी जी के आने से हिंदुस्तान जो नया हिंदुस्तान हो रहा हो होके ही रहेगा।
हाँ
आज वर्ल्ड के अंदर मोदी जी की वजह से ही हिंदुस्तान की नाम रोशन हुआ है, वरना उधर से चीन, इधर से पाकिस्तान कुत्तों की तरह भौंकते रहते थे। भारत को congress की वजह से बिल्ली की तरह चुप रहना पड़ता था। आज शेर दहाड़ता है, संसार सुनती है मोदी जी की बात के ऊपर।
क्या बात था जी, हाँ, हाँ।
संसार मानता है कि हिंदुस्तान के अंदर अभी नया शेर आया है, वो वो संसार को कुछ बताने वाला है, दिखाने वाला है और करेगा, करके ही रहेगा।
वर्ल्ड का शेर है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत।
खाना खा लो खाना खा लो।
भोजन लेके जाइए आप।